आज हमारे गांव के वैष्णो देवी मंदिर में चलते हैं। माता का मंदिर बहुत ही खूबसूरत है। तो सबसे पहले गणेश जी के दर्शन होते हैं। इसके बाद माता वैष्णो देवी के दर्शन होते हैं। माता वैष्णो देवी की मूर्ति यहाँ पर स्थापित है। नवरात्रों में सभी भक्त लोग आते हैं, माता के दर्शन करते हैं। साइड में पानी के झरने हैं। यहाँ पर छोटी सी गुफा है। ये छोटा सा द्वार है गुफा का। यहाँ से अंदर चलते हैं तो ऊपर से पानी आता है, नीचे पानी के झरना है। तो यहाँ पे अंधेरा बहुत है। सीढ़ियों से पानी आता है तो हम सीढ़ियों से ऊपर की ओर चल रहे हैं।
जय माता जय माता दी।
पूरी कलाकारी पत्थरों की है। अंदर पूरा पत्थर का बना हुआ है। सीढ़ियाँ छोटे छोटे पत्थरों से बनी है। तो ये है छोटा सा द्वार बाहर आने का। यहाँ पे पिंडी दर्शन होगा। तो यहाँ पर माता वैष्णो देवी का फोटो रखा है। पिंडी दर्शन होगा। तो इसके बाद हम चलते हैं बाहर की ओर। इसके ऊपर के ओर जाना है। ऊपर के ओर भैरवनाथ हनुमान जी का मंदिर है। तो यहाँ पर जो जोत जगी थी वो माता वैष्णो देवी के मुख्य त्रिकुट पर्वत, जहाँ पर मुख्य माता वैष्णो देवी का मंदिर है, वहाँ से जलती हुई जोत लाई गई और यहाँ पर जगाई गई। वही जोत अभी भी जग रही है। तो ये साथ में भैरवनाथ जी है, हनुमान जी।